गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम वर्षा जल संचयन पाठ का अध्ययन करेंगे। पाठ तेरह, वर्षा जल संचयन। पाठ परिचय। जल की महत्ता तो सर्वमान्य है, जल के बिना जीवन का अस्तित्व संभव नहीं है। जल का महत्व तो सभी को पता है और इसके बिना हम जीवन की कल्पना भी नहीं कर सकते। जल के बिना हम जीवन की कल्पना भी नहीं कर सकते। जल एक प्राकृतिक पदार्थ है, जिसका यदि हम सावधानी पूर्वक उपयोग न करें तो वह दिन दूर नहीं जब सर्वत्र भीषण जल संकट उत्पन्न हो जाएगा। अगर हम जल का सावधानी पूर्वक उपयोग नहीं करेंगे तो वह दिन दूर नहीं है जब जल चारों तरफ़ क्या हो जाएगा, जल का संकट उत्पन्न हो जाएगा। ऐसे अमूल्य जल को संचित करने का एक कारगर उपाय है। ऐसे अमूल्य जल को संचित इकट्ठा करने का एक कारगर उपाय है वर्षा जल संचयन, वर्षा के जल को एकत्रित करना। पाठ में इसके बारे में व्यापक जानकारी प्रस्तुत की गई है। पाठ में वर्षा के जल को एकत्रित करने के, इकट्ठा करने की व्यापक विस्तृत जानकारी दी गई है। आज विश्व में जल संकट एक विकट समस्या है। जल संकट पानी के अभाव की समस्या। अभी हाल ही में लिए गए आंकड़ों के अनुसार पूरे विश्व में 100 करोड़ से भी ज़्यादा लोगों को पीने का स्वच्छ पानी उपलब्ध नहीं है। उपलब्ध का अर्थ होता प्राप्त। 100 करोड़ से ज़्यादा लोगों को भी पीने का पानी प्राप्त नहीं होता। पानी की यह समस्या दिनों दिन बढ़ती ही जा रही है। पानी की यह समस्या प्रतिदिन बढ़ती ही जा रही है, चाहे कृषि क्षेत्र हो या औद्योगिक क्षेत्र, घरेलू उपयोग के लिए हो या अन्य किसी काम के लिए। देश के सर्वांगीण विकास के लिए जल अत्यंत महत्वपूर्ण है। चाहे कृषि क्षेत्र हो, चाहे औद्योगिक क्षेत्र हो, औद्योगिक उद्योग संबंधी कल खार, कल कारखानों से संबंधित। घरेलू उपयोग, आप घर में जल का उपयोग करते बर्तन साफ़ करने में, नहाने में, कपड़े धोने में, अन्य किसी भी काम के लिए, बागवानी करने के लिए, देश के सर्वांगीण विकास के लिए, सब प्रकार की उन्नति के लिए, सर्वांगीण विकास सभी प्रकार की उन्नति के लिए जल अत्यंत महत्वपूर्ण है। विश्व में जनसंख्या बढ़ने के साथ साथ जल की खपत बढ़ रही है। विश्व में जैसे जैसे जनसंख्या बढ़ रही है, वैसे जल की खपत आवश्यकता भी बढ़ रही है। इसलिए आज पानी की कमी हो रही है। इसलिए आज क्या हो रही है? पानी की कमी हो रही है। जल का एक चक्र है। जल का क्या है? एक चक्र है। वर्षा के रूप में बरसना और भाप बनकर उड़ जाना, ये जल चक्र है। वर्षा के रूप में क्या होता है? जल बरसता है और भाप बनकर उड़ जाता है। जैसे आज बारिश हो रही थी, वर्षा के रूप में ही तो पानी गिर रहा था, और उसी पानी को हम क्या करें? एकत्रित करें, और फिर जिस दिन पानी नहीं आए नल से तो उस पानी को हम क्या करें? सदुपयोग करें।
और भाप बनकर उड़ जाना। गर्मी के मौसम में पानी भाप बनकर उड़ जाता है। बादल बनना, फिर बरस पड़ना, फिर बादल बनते हैं और फिर क्या हो जाती है? दोबारा बारिश हो जाती है। यही जल चक्र है। समस्त जीवन की क्रियाओं का आधार है और समस्त पूरे जीवन की क्रियाओं का भी आधार है। जल के बिना संभव नहीं, जल के बिना जीवन ही संभव नहीं है। जल के बिना क्या संभव नहीं है? जीवन संभव नहीं है। जीवन की कल्पना ही नहीं की जा सकती। समस्त प्राणियों को, मानव, पशु, पक्षी सबको तथा समस्त वनस्पति जगत को जल चाहिए। समस्त प्राणी, मानव, मनुष्य, पशु, पक्षी सभी को, समस्त वनस्पति, पेड़ पौधे सभी को क्या चाहिए? जल चाहिए। जल के बिना कोई भी जीवित नहीं रह सकता। कहते हैं ना, खाना खाने के बिना तो हम खाना नहीं खाएँगे तो हम सात दिन जीवित रह सकते हैं, लेकिन पानी नहीं पिएँगे तो हम एक दिन से भी ज्यादा जीवित नहीं रह सकते। गर्मी का मौसम है, अगर चौबीस घंटे पानी नहीं पीते तो क्या हो जाता है? उल्टियां हो जाती है। तो इसीलिए जल जरूरी है। इसलिए जल का, जल को जीवन कहा गया है। इसलिए जल को क्या कहा गया है? जीवन कहा गया है। अनेक देश भूमिगत जल से अपनी आवश्यकताएँ पूरी करते हैं। अनेक देश भूमिगत जल से अपनी आवश्यकताएँ पूरी करते हैं। इनमें भारत और चीन प्रमुख है। भारत देश और चीन देश क्या है? प्रमुख है। जो तालाब और कुएँ सदियों से आदमी की प्यास बुझा रहे हैं, आज वे या तो सूख रहे हैं या उनमें पानी बहुत नीचे चला गया है। जो तालाब और कुएँ जो सदियों से, लंबे समय से मनुष्य की क्या बुझा रहे थे? प्यास बुझा रहे हैं, या तो पानी नीचे चला गया या वे सूख गए हैं। नदियों का पानी विभिन्न कारणों से प्रदूषित हो रहा है। नदियों का पानी विभिन्न कारणों से प्रदूषित, अस्वच्छ या गंदा हो रहा है, गंदा होता जा रहा है। प्रतिवर्ष वर्षा हिम के रूप में जो जल मिलता है वह भी नियमित और निश्चित मात्रा में उपलब्ध नहीं होता। प्रतिवर्ष वर्षा और हिम बर्फ के रूप में, बर्फ जब पिघलती है तो क्या बन, क्या आता है? जल ही तो बनता है। जो हमें जल मिलता है वो भी नियमित नहीं होता, लगातार नहीं मिलता, नियम से नहीं मिलता, निश्चित मात्रा में उपलब्ध नहीं होता। नलकूप इत्यादि से बहुत अधिक उपयोग से महाराष्ट्र के तालगांव तालुके के 2000 के करीब कुएँ सूख गए। भूमिगत जल का स्तर बहुत नीचे चला गया। अब यहाँ नलकूप इत्यादि कुएँ का, जिससे ज्यादा कुएँ का पानी खींचते रहते तो कुएँ का पानी क्या चला जाता है? जल स्तर नीचे चला जाता है। इसी प्रकार महाराष्ट्र के तालगांव के तालुके के 2000 के करीब कुएँ सूख गए और भूमिगत जल का स्तर क्या हो गया? नीचे चला गया। आप अलवर जिले में देख लो, जब गर्मी का मौसम होता है तो पानी नहीं आता नल में, कहते हैं कि बोरिंग में पानी ही नहीं है, तो क्या हो जाती है? पानी की समस्या हो जाती है। इसीलिए इससे कोई तेईस हजार गाँव प्रभावित हुए। वहाँ पीने का पानी दुर्लभ हो गया। दुर्लभ होना कठिन होना मतलब कि वहाँ पीने का पानी ही नहीं मिल रहा था। फिर विशेषज्ञों के अनुसार मांग बढ़ने से जल संकट का पूरा असर देश में शीघ्र ही दिखाई देने लगेगा। विशेषज्ञ विशेष जानकारी रखने वालों के अनुसार जल संकट का असर पूरे देश में शीघ्र ही, जल्दी ही दिखाई देने लगेगा। वर्षा के अनियमित होने और मौसम की मनमौजी होने का प्रभाव केवल कृषि पर ही नहीं, अपितु ऊर्जा संसाधनों और पेयजल योजनाओं पर भी पड़ता है। वर्षा के अनियमित मतलब कि कोई नियमितता नहीं है, आज वर्षा हो गई कल नहीं होगी, कोई निश्चित नहीं है नियम। वर्षा का जब सीजन आता है, वर्षा ऋतु आती है, तो लगातार वर्षा कब होती है? नहीं होती। कभी एक दो दिन वर्षा हुई फिर नहीं होगी दस पंद्रह दिन, तो अनियमितता रहती है। मौसम की मनमौजी मतलब मनमर्जी होने के प्रभाव केवल कृषि पर ही नहीं पड़ते, अपितु ऊर्जा संसाधनों और पेयजल योजनाओं पर भी पड़ता है। ऊर्जा संसाधन जिससे बिजली बनती है, पेयजल जो हमारे पीने योग्य पानी की योजनाएं उन पर भी पड़ता है। सन 1986 में भारत सरकार ने पेयजल की आपूर्ति के लिए राजीव गांधी राष्ट्रीय पेयजल मिशन बनाया था। सन 1986 में भारत सरकार ने पेयजल की आपूर्ति मतलब पीने के पानी की आपूर्ति के लिए, पूर्ति के लिए राजीव गांधी राष्ट्रीय पेयजल मिशन बनाया था। कौन सा मिशन बनाया था? राजीव गांधी राष्ट्रीय पेयजल मिशन बनाया था। सन उन्नीस सौ इक्यानवे में इस तकनीकी मिशन का नाम बदलकर राष्ट्रीय पेयजल मिशन कर दिया। सन 1999 में इस तकनीकी मिशन का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? राष्ट्रीय पेयजल मिशन नाम कर दिया गया। अब विशेषज्ञों ने वर्षा जल के उचित उपयोग और संचयन पर बल दिया। अब विशेषज्ञ थे, उन्होंने वर्षा जल संचयन मतलब कि वर्षा के जल को एकत्रित करने पर क्या दिया? बल दिया कि वर्षा के जल को क्या करो, एकत्रित करो, नहीं तो आने वाले भविष्य में क्या होगा, बहुत बड़ा संकट उत्पन्न हो जाएगा, जिससे अगर हमें संकट से बचना है तो हमें वर्षा के जल को एकत्रित ही करना होगा और जिससे कि हम आगे आने वाले संकट, भविष्य में आने वाले संकट से बच सकते हैं। आज के लिए पाठ इतना ही। नेक्स्ट, श्रुतलेख, नियमित प्रदूषण, सर्वांगीण संकल्प, प्रयास। वाक्य निर्माण, नियमित, मोहन नियमित व्यायाम करता है। प्रदूषण, हमें प्रदूषण नहीं फैलाना चाहिए। सर्वांगीण, बच्चों का सर्वांगीण विकास शिक्षा से होता है। संकल्प, चिराग को लक्ष्य प्राप्त करने के लिए संकल्प करना चाहिए। प्रयास, हमें कठिनाइयों से निकलने के लिए निरंतर प्रयास करते रहना चाहिए।
शब्दार्थ, जल संकट, पानी के अभाव की समस्या, उपलब्ध, प्राप्त करना, औद्योगिक, उद्योग संबंधी या कल कारखानों से संबंधित, सर्वांगीण विकास, सब प्रकार की उन्नति, भूमिगत, ज़मीन के भीतर का, प्रदूषित, अस्वच्छ या गंदा, नियमित नियम से, विशेषज्ञ, विशेष जानकारी रखने वाला, पेयजल, पीने योग्य पानी, आपूर्ति देना। शब्द कौशल प्र उपसर्ग युक्त पाँच अन्य शब्द लिखिए। प्रचंड, प्रमाण, प्रहार, प्रचार, प्रकट, प्रदक्षिणा। ता प्रत्यय युक्त पाँच शब्द लिखिए। भारतीयता, प्रांतीयता, स्वतंत्रता, भौतिकता और सज्जनता। Thank you class.